दोस्तों, पौधों की दुनिया में आपका स्वागत है आज सर्जी की निमांड हुई कि मिर्च की सबजी खाने है मैंने अपने गार्डन से कुछ मोटी मिर्च और नीबू को तोड़ा और जट पर मिर्च बना दी इसकी रेसीपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ मैंने मिर्च को दिया, खोकार पॉट को रख दिया फिर इसके बड़े-बड़े पीस कर लिये और साथ में नीबू और लसन की कुछ कलियां ली है मिर्च को बड़े बड़े पीस में काटके उपर से निवू निचोड़ दिया तेल को गरम होने रख दिया कड़ाई में मैंने सरसु का तेल लिया है अब पॉट में मैंने लसुन, फ्राई, मेथी दाना और सोप थोड़ी सी हीन को लेके दरदरा कूड लिया है मिर्च को पेल गरम होने से पेल में डाल दिया इससे थोड़ा ब्राउन होने तक ट्राई करेंगे, भटके रख देंगे जब ये लाल हो जाए, तो इसमें दरदरा पैस्ट डाल दिया है अब इसे बापिस हिला के डख देंगे मसाले तयार करेंगे जब तक हम मसालों में मैंने नमक, खलबी, धनिया पाउडर थोड़ा ज़ादा और लाल मिर्च लिया है मसालों को मैंने इसमें अच्छे से मिला के पानी डाल के बोल दिया है अब जब ये मिर्च थोड़ी थी ब्राउन हो जाए, मैंने उपर से इसमें मसाले डाल दिया है मसाले डालने के बाद थोड़ा सा पानी और एड़ कर दिया है इससे ढख दिया है ढखने के बाद इसमें दो तीन मिनट में ये मिर्च तयार हो जाती है इससे ढख के कुछ मिनट के लिए रख दिया है जब तक इसका पानी सूख नहीं जाए और ये तेल ना छोड़ दे मिर्च ने तेल छोड़ दिया है हिलाते रहिए वीच वीच में हमारी मिर्च तैयार है